नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक और दो मार्च मकर राशि के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों, आपको बता दें कि जीवन में पहली बार ऐसी घटना आप सभी के जीवन काल में होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि अब आपके जीवन काल में स्वयं भगवान शनिदेव विराजमान हो चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि दोस्तों, यह समय भगवान शनिदेव का परम शुभ योग आप सभी के कुंडली में राजयोग का निर्माण कर चुके हैं। और दोस्तों, यह समय भगवान शनिदेव आप सभी के जीवन काल में बैठ चुके हैं। और दोस्तों, अब आपके जीवन काल में जो घटना होने वाले हैं दोस्तों, वाकई में आप सभी के जीवन काल को बदल देने वाले साबित होंगे। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो को आप बिल्कुल ही मिस ना करें और दोस्तों शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि इस वीडियो के माध्यम से हम जो बात आपको बताने वाले हैं, जो बातें हम आपको समझाने वाले हैं दोस्तों, अगर आप जान लेंगे तो दोस्तों आप अपने जीवन काल के सभी सुखों को हासिल कर लेंगे। जी हाँ दोस्तों, उससे पहले दोस्तों जो शनिदेव के सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं दोस्तों, भगवान शनिदेव के लिए एक लाइक जरूर कर दें और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय शनिदेव जरूर लिख दें। दोस्तों यकीन मानिए, शनिदेव के असीम कृपा आपके जीवन काल पर यूं ही बढ़ते रहेंगे। तो दोस्तों हमारा बस आप सभी से विनम्र निवेदन है कि दोस्तों वीडियो को आप अंत तक जरूर ही ध्यान से देखिएगा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दोस्तों वे लोग ऐसे हैं जो वीडियो को आधे अधूरे देखकर छोड़ देते हैं और बाद में उनकी शिकायतें रहती है कि गुरुजी हमें यह बातें समझ में नहीं आई, यह बातें हमारे कैसे होंगे। तो दोस्तों आपके जीवन काल की हर परेशानियों का समाधान इस वीडियो में होगा, हर प्रश्नों का उत्तर इस वीडियो में होगा और आने वाले समय में आप सभी के जीवन काल में किन किन क्षेत्रों को लेकर सावधान रहने होंगे, कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे और किन क्षेत्रों में आपको कार्य करने से लाभ की प्राप्ति होगी और भगवान शनिदेव के असीम आशीर्वाद से आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या सुधार होंगे, तो दोस्तों अंत तक देखिएगा। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें। तो आइए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं, शुरुआत करते हैं श्री कृष्ण जी के एक बहुत ही अच्छे और एक बेहतरीन बात से, जो कि दोस्तों आप सभी को अपने आने वाले जीवन काल में याद रखने हैं, अपने जीवन काल में ढाल लेने हैं, जिनसे दोस्तों आप सभी के जीवन काल में एक अच्छी सोच विकसित होगा और इस सोच के साथ आप बहुत ही इच्छाओं को, बहुत ही सफलताओं को छूने वाले साबित होंगे। तो दोस्तों आप इसको ध्यान से जरूर सुनिएगा। जी हाँ दोस्तों, कि एक बार की बात है, एक फकीर नदी के किनारे बैठा था। किसी ने पूछा कि बाबा आप यहाँ क्या कर रहे हो? फकीर ने कहा, इंतजार कर रहा हूँ कि पूरी नदी की पानी बह जाए तो मैं फिर नदी पार करूँ। उस व्यक्ति ने कहा कि कैसे बात करते हो बाबा, पूरी पानी बहने का इंतजार में तो तुम कभी नदी पार कर ही नहीं पाओगे।
जी हाँ दोस्तों, और फिर फकीर ने कहा कि यही बात तो मैं तुम लोगों को समझाना चाहता हूँ कि तुम लोग जो सदा कहते हो कि एक बार जीवन की जिम्मेदारियां पूरी हो जाए फिर मौज करूं, घूमूं फिरूं, सबसे मिलूं, सेवा करूं, जैसे नदी का जल खत्म नहीं होगा, हमको इस जल से ही पार जाने का रास्ता बनाना है, उसी प्रकार जीवन खत्म हो जाएगा पर जीवन के काम कभी खत्म नहीं होंगे। तो दोस्तों, अगर आपके भी जीवन काल में कोई दुख, कोई समस्या चल रही हो तो दोस्तों आप इन्हें बिल्कुल अपने जीवन काल में बोझ ना माने, क्योंकि दोस्तों ये जीवन जीने के जरिए होते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर यह जरिया ही खत्म हो जाए तो दोस्तों जीवन जीने का क्या मतलब। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको यह बातें अच्छी लगी हो या बातों को आप समझ पाए हैं तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य कर दें और इनके लिए कमेंट बॉक्स में लिख दें जय श्री कृष्ण, राधे राधे। तो आइए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि भगवान शनिदेव आपकी राशि में विराजमान हैं तो दोस्तों, और अब आप सभी के जीवन काल में भगवान शनिदेव आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में, प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या खुशखबरियां देने वाले हैं, क्या-क्या कामयाबी यह समय आपको मिलने वाले हैं, बात करते हैं पूरे विस्तार से। दोस्तों यह दो दिनों का जो समय होगा शनिदेव के आशीर्वाद से आपके लिए बहुत ही भाग्योदय समय साबित होंगे। दिन के पहले ही दिन से बहुत ही अनुकूल गृह स्थिति रहेगी। अपनी काबिलियत को साबित करने का मौका मिलेगा। इससे कोई ऊर्जा महसूस होगी। घर परिवार तथा व्यवसाय में उचित सामंजस्य बना रहेगा। गृह स्थिति बहुत ही अनुकूल बनी हुई है। अपनी योजनाओं को कार्य रूप देने का उचित समय है। आपको अपने प्रयासों को बेहतर परिणाम मिलेंगे। किसी जरूरतमंद का सहयोग करना आपको मानसिक और आत्मिक सुख देगा। साथ ही साथ दोस्तों आपको कोई समस्या भी हल होगी। महत्वपूर्ण संपर्क स्थापित होंगे तथा घर के वाले सदस्यों का आशीर्वाद व सहयोग भी आपके लिए भाग्योदय साबित होगा। दोस्तों कोई भी कार्य करते समय दिल के बजाय दिमाग से काम लें। प्रैक्टिकल होने से आप अपने कार्य को प्रति ज़्यादा अच्छी तरह निर्णय ले पाएंगे। विद्यार्थियों को भी किसी प्रोजेक्ट को पूरा करने से कोई बेहतरीन मौका मिल सकता है। आज की गृह स्थिति बहुत ही अनुकूल है। आपका कोई विशेष कार्य संपन्न होगा। सिर्फ अपनी योग्यता और प्रतिभा पर विश्वास बनाए रखें। इनके साथ साथ दोस्तों आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी देखकर चलनी होगी। आलस की वजह से आपके कुछ बनते बनते काम रुक भी सकते हैं। अपनी कमियों को सुधारने की कोशिश करें तथा अपनी शारीरिक क्षमता को मजबूत रखें। अपने लक्ष्य को हासिल करने के लिए जबरदस्त मेहनत की जरूरत है। किसी भी प्रतिकूल परिस्थितियों में घबराने की बजाय समाधान ढूंढने का प्रयास करें। अनजान लोगों पर बिल्कुल भी भरोसा न करें। व्यावसायिक क्षेत्र में प्रत्येक गतिविधियों में आपकी उपस्थिति अनिवार्य रखें। अपनी कार्य प्रणाली को और अधिक बेहतर करने की जरूरत है, क्योंकि जरा सी लापरवाही नुकसान दे सकती है। व्यावसायिक क्षेत्र में यह समय गृहस्थी बहुत ही अनुकूल है, इसका सदुपयोग करें। नौकरी पेशा लोगों के लिए स्थान परिवर्तन संबंधित भी योग बन रहे हैं। बिजनेस में अपने नया काम शुरू किया है तो रुकावटें आ सकती है। हिम्मत न हारें, जल्दी हालात अनुकूल हो जाएगी। अनुभवी लोगों का मार्गदर्शन आपके लिए मददगार रहेगा। साथ ही साथ ध्यान रखें कि दोस्तों दूसरों की बातों में न आकर अपने काम से ही मतलब रखें, अन्यथा वाद विवाद और झगड़े जैसी स्थिति बन सकती है।
अपने व्यवसाय की योजना तथा कार्य प्रणाली किसी से भी शेयर न करें, कोई अन्य व्यक्ति आपकी मेहनत का श्रेय ले सकता है। दोस्तों, यह समय बहुत ही लाभदायक गृह स्थिति बनी हुई है। अपने संपर्क सूत्रों तथा मित्रों से मेल मुलाकात लाभदायक रहेगी। सामाजिक और पारिवारिक गतिविधियों में भी ध्यान रहेगा। कोई विशेष प्लानिंग कर रहे हैं तो उसे क्रियान्वित करने का अनुकूल समय है। आपको अवश्य सफलता मिलेगी। कोई भी कार्य करने से पहले उसकी पूरी योजना और प्रारूप बनाना आपको सफलता देगा। आप अपने प्रभावशाली तथा मीठी वाणी द्वारा दूसरों पर अपना प्रभाव बना लेंगे। किसी नए काम की पहली इनकम आने से मन में प्रसन्नता और उत्साह बना रहेगा। पारिवारिक माहौल व्यवस्थित बनाए रखने में आपका विशेष योगदान रहेगा। अपनी आर्थिक व्यवस्था को बेहतर बनाने के लिए कुछ प्लानिंग करेंगे और उसमें आप सफल भी होंगे। दोस्तों, वहीं आपके लव लाइफ के बारे में बात करें तो पति पत्नी के बीच संबंधों में सुधार आएगा, प्रेम संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी और भावनात्मक नजदीकियां भी बढ़ेगी। वैवाहिक जीवन में उचित तालमेल रहेगा। युवा वर्ग की दोस्ती प्रेम संबंधों में बदल सकती है। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के बारे में बात करें तो गैस और एसिडिटी की समस्या से परेशान रहेंगे। असंतुलित खान-पान से परहेज करें। महिलाएं अपने स्वास्थ्य के लिए जागरूक रहें। किसी तरह का इन्फेक्शन हो सकता है और समय पर भी इलाज लें। दोस्तों, मैं बात करता हूँ आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, आप शनिदेव का कृपा पाना चाहते हैं तो दोस्तों उड़द की दाल, काला कपड़ा किसी गरीब को दान दें और इनके साथ साथ दोस्तों काले कुत्तों को सरसों तेल लगी हुई रोटी देने से शनिदेव प्रसन्न होते हैं और उनके सभी ग्रह दूर होते हैं। दोस्तों, बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग गुलाबी है और भाग्यशाली अंक दो है। दोस्तों, भगवान शनिदेव का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।